आज हमको आपको बताने जा रहे हैं गुफा जो आपको अभी वीडियो में बताई गई थी वह गुफा आपको अभी बता रहे हैं और यह बहुत साल पुरानी गुफा है और यह पाड़ों के बीच में चट्टानों से ड़की भी गुफा आएगी कि आए फ्रेंड आपको हम यह गुफा के बारे बताने जा रहे हैं दिखा रहे हैं आए देखिए रस्ता बहुत खतरना के और गुफा का से नहीं वहुत पत्तरहों के हीमें बनी कही है गुफा बहुत पुरानी गुफा हो जोज का रास्ता भी यह तर बहुत उपर कम से कम यह धाय तीन सो फूट उपर है कि देखिए फिरेंड केसे कहां पर बनी कई यह गुफा आई है चट्टानों के बीच में उपपा तक कि हम पिछले दो गंटे से यहां पहाडों के बीच में घुम रहे हैं और हमको एक गुफा मिली यह हैं पर कथरों के बीच में भाइसाब थोड़ा बताई यह थाड़ा वाइसाब हम आप जो आपको गुफा बता रहे थे पिछली वीडियो में उसके बार में बताना चाहेंगे कि यह गुफा बहुत ही जो आपको दिखाई दे रहे होगी कि यह पूरे पत्थर से ब कोई मकान नहीं दिख रहा पेडी पेड़ा दिखे रहे हैं सब जंगल बहुत भारी है यहां पर काफी डर लग रहा है फिर भी हम इस वीडियो को पूरा करने के लिए पूरा करने के लिए आपको इस गुफा नजारा दिखाने के लिए बहुत ही दूर से आयां अब भाई साब मैं आप तो यहां कभी आ नहीं सकते क्योंकि यहां पर चलने में भी बहुत कठी नहीं आती है और यहां पर बहुत ही डिलागता है हम तो यहां के रहने वाले इसलिए यहां पर आ चुके हैं यहां पर आने में तो बहुत ही मुश्किल होता है लेकिन नजारा बहुत काफी सुन्दर है यहां कि देखने के लिए बहुत लोग तो आते हैं लेकिन मेनद करनी पड़ती है यह आपर आने के लिए तो चलो हम आपको गुफा दिखाते हैं देखो कैसी गुफा है तो चलो गुफा का नजारा भी देखते हैं पहले गुफा के उपर देखो कि यह कितने पत्थरों से बनी हुई है, और यह पूरा तिला जो पत्थरगा है, उसके बीच में से यह गुफा बनाई गई है, तो आपको यह गुफा का नजारा दिखाए दे रहा होगा, यह देखो, यह गुफा, यह देखो अंदर जा रही है यह गुफा, ज़रो मैं अंदर कि दिखाते हूं आपको यह अंदर जा रहे हैं थोड़ा सा अंदर बहुत बदभू है अंदर थोड़ी मतलब हंदेरा हो रहा बिल्कुल लंद जान नहीं सकते हैं अंदर थोड़ा होने के कारण यहां पर काफी ड़ लग रहा है कम वीडियो को जल्दी यहां पर ही थोड़ा समाप्त कर देते हैं तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा हम हम तो ऐसे सोच रहें कि यह वीडियो काफी अच्छा लगा होगा तो दोस्तों हमारे इस वीडियो को थोड़ा सब्सक्राइब जरूर करना थैंक के धन्यवाद भाई साथ